हलो एब्रिवाइन, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी फर्स्ट क्लास की मैथ की बुक के बारे में मैथ में क्या स्लेवस होता है और बच्चों को क्या-क्या पढ़ाया जाता है तो बुक को खोल के देख लेते हैं, क्या है उस स्लेवस में तो यह है इसकी जो इंडेक्स है कंटेंट इसमें क्या-क्या है वो मैं आपको दिखा देती हूँ इससे आपको आइडिया भी हो जाएगा कि फर्स्ट क्लास में क्या स्लेवस होता है यह मैथ का स्लेवस है इसमें नमबर्स अप्टू 20 करवाया है सब कुछ ये 20 तक इसमें cover करेंगे जो इनको kg में पढ़ाये गया है ये starting में उसी का revision करवाये जाते है इसलिए starting में 20 तक ये रखा गया है तो same ऐसी addition up to 20 20 तक इसमें addition भी करवाएंगे option, subtraction up to 20 shapes and pattern इसमें shapes के बारे में बताये जाता है numbers 21 to 50 यहाँ पर इसकी spellings भी revise करवाई जाती है page number 70 ने आपको दिखा देती हूं यहाँ पर numbers का बताया हुआ है इनको 1s place 10s place which one is the small ring the small number smallest यह 21 से 50 numbers का वही जो first chapter में मैंने आपको दिखाया था same वही है increasing order decreasing order बट यहां पे numbers बढ़ गए है and next है measurement उसके बार numbers 51 to 100 same जो मैंने आपको इसमें बताया है same 51 to 100 यह इनका second term में आता है जैसे first six month में यह करवा देते हैं और जो after six month होते हैं उसमें यह syllabus करवाया जाता है उसमें आता है measurement और number 51 to 100 addition and subtraction 21 to 99 जब बच्चे टू डिजिट्स का सीख जाते हैं तो उसके बाद उनको 21 के बाद 99 तक कोई भी number दे दो तो बच्चे easily उसको कर लेते हैं तो यह इनोंने second term में रखा है और time सिखाया जाता है money सिखाया जाता है data handling सिखाया जाता है और उसके बाद आता है multiplication multiplication में सबसे पहले tables करवाई जाती है school पे depend करता है वो 5 तक बच्चों को table सिखाते हैं या 10 तक बच्चों को table सिखाते है तो यह था मेरा आज का वीडियो I hope आप लोगों के लिए helpful रहा होगा अगर helpful रहा तो आप मेरी वीडियो को like कर सकते हैं चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को भी subscribe कर सकते हैं Thank you so much for watching this video Bye